राजा सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव पटना पहुंच गए हैं और पटना पहुंचने के बाद तमाम कार्यकर्ता उनसे मुलाकात भी कर रहे हैं, लेकिन पार्टी में एक एक तबका है, एक वैसा वर्ग भी है जो ये लगातार डिमांड कर रहा है कि tejashwi yadav को कमान सौंपनी चाहिए। सर, पार्टी में बड़े नेता हैं shivanand tiwari या कई और नेता भी हैं जो लगातार ये कह रहे हैं कि अब तेजस्वी जी काफ़ी बेहतर काम कर रहे हैं, उनके नेतृत्व में लगातार पार्टी अच्छा काम कर रही है, तो कमान सौंपनी चाहिए। आप क्या कहेंगे?
देखिए, बड़े नेताओं का यह बयान है और tejashwi yadav bihar के लिए नहीं, देश के लिए भी बड़े नेता चेहरा उभर कर आए हैं और हम सभी लोग उनको मानते हैं। आदरणीय लालू प्रसाद यादव के आशीर्वाद उन्हें प्राप्त है और आदरणीय लालू प्रसाद यादव का ही प्रोडक्शन है और हम लोगों ने उनको नेता मान लिया है, तो आज न कल उनको कमान आदरणीय लालू प्रसाद यादव सौंपेंगे ही।
बहुत लोग हैं जो ये कह रहे हैं कि अब तेजस्वी जी बेहतर काम कर रहे हैं और लालू जी भी अस्वस्थ थोड़ा चल रहे हैं, इसको लेकर भी लगातार
एकदम बेहतर काम कर रहे हैं, इसमें कहीं शंका नहीं है। आदरणीय लालू प्रसाद यादव का आशीर्वाद भी उन्हें प्राप्त है और वो आने वाले दिनों में उनका आशीर्वाद भी फिर मिलता रहेगा।
लालू जी पटना आ गए हैं सर, कई कार्यक्रम भी हैं, नामांकन भी होगा राज्यसभा के उम्मीदवारों का, पार्टी कार्यालय में जो पुस्तकालय बना है उसका उद्घाटन भी होगा, क्या और कार्यक्रम है लालू जी?
अब कार्यक्रम पार्टी तय करती है और पार्टी तय करेगी, वो बताएंगे कि पार्टी में क्या कार्यक्रम है। लाइब्रेरी का उद्घाटन है, नामांकन भी है और हम लोगों ने अधिकार दे दिया आदरणीय लालू प्रसाद यादव जी को कि जिन्हें भी राज्यसभा में भेजना हो पार्टी के कार्यकर्ता को भेजें, और हम लोगों ने सारा अधिकार उनको दे दिया है।
एक और सवाल है कि ये जातीय जनगणना को लेकर जो लगातार ये विरोधाभास था बीजेपी और जेडीयू के अंदर, बीजेपी ने अपना स्टैंड क्लियर कर दिया है कि अब जातीय जनगणना के लिए जो सर्वदलीय बैठक होगी उस बैठक में हम लोग शामिल होंगे, तो क्या कहेंगे, लगता है कि ये प्रेशर पॉलिटिक्स है, प्रेशर में आकर बीजेपी ने ये फैसला लिया है?
प्रेशर हो या नहीं हो, हमारे नेता tejashwi yadav का क्लियर स्टैंड था कि अगर सरकार नहीं कराती है जाति जनगणना bihar में तो हम लोग आंदोलन करने का काम करेंगे, सड़क से सदन से लेकर सड़क तक आंदोलन करने का काम करेंगे। तो हमको लगता है कि माननीय मुख्यमंत्री जी नीतीश कुमार जी आ, हमारे नेता tejashwi yadav की बातों को मान लिए हैं और वो सर्वदलीय बैठक होने वाली है और बीजेपी नहीं चाहते हुए भी उसको करना है, अगर नहीं चाहेगी तब भी हम लोग उनके साथ हैं इस मामले पर।
आपको लगता है कि RJD के आगे सब लोग झुक गए हैं, ये RJD का एक बड़ा स्टैंड था और इसके आगे तमाम लोगों को जो है मजबूरी मान।
ये आम आवाम के लिए मामला था और आम आवाम के लिए RJD हमेशा काम करती है और जातीय जनगणना हर जाति को अधिकार है कि हमारी जाति की संख्या कितनी है, बजट में प्रावधान जो होता है पैसे का, उसमें हमारी जाति के विकास के लिए क्या प्रावधान किया गया है, हर जाति को जानने का अधिकार है। इसलिए हम हमेशा जनता के हितों की चर्चा करते हैं, लड़ते हैं, इसलिए हमारी जीत होगी ही।
बिल्कुल RJD के नेता हैं, मुख्य प्रवक्ता हैं BhaiVirendra जी, ये कह रहे हैं कि जिस तरह से RJD ने स्टैंड लिया उसके बाद उनके स्टैंड के आगे तमाम पॉलिटिकल पार्टियों को झुकना पड़ा और जातीय जनगणना को लेकर सर्वदलीय बैठक में बीजेपी को भी शामिल होने के लिए अंततः मजबूर होना पड़ा। कैमरामैन रणजीत के साथ अनिश कुमार, kashish news, पटना।